हेलो गाइस, आजकल बाल गिरना यानी हम लोग के सर के बाल झड़ना एक आम यानी कॉमन प्रॉब्लम बन गया है। और जब भी हम लोग कंघी करने जाते हैं तो हम लोग बहुत सारे बालों को जो है झड़ते हुए देखते हैं। और बाल गिरने के बहुत सारे रीजन हो सकते हैं, जैसे पोल्यूशन की वजह से बाल का झड़ना, उसके बाद आपका हम लोगों के लाइफ स्टाइल और खान पान की वजह से बालों का झड़ना। तो ये सभी कॉमन प्रॉब्लम जो है हम लोग बहुत पहले से ही जानते हैं। लेकिन क्या आपको पता था कि diabetes की वजह से भी हम लोग के बाल झड़ सकते हैं? जी हाँ, आपने सही सुना, ऐसा होता है। लेकिन ऐसा क्यों होता है इसके बारे में मैं वीडियो में आगे बताने वाला हूँ। और साथ में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर diabetes patient neo hair lotion को अपने गंजे सर में बाल लाने के लिए अगर यूज करता है तो उसको कोई बेनिफिट होने वाला है या नहीं, मतलब उसके गंजे सर में बाल आने वाले हैं या नहीं, तो इसी के बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं हूं मोहम्मद फुरकान और आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल FK4 YOU में। तो चलिए शुरू करते हैं। तो diabetes होने पर बाल कमजोर होते हैं, तो ये जानने से पहले सबसे पहले हम लोग ये जान लेते हैं कि diabetes होता क्या है। तो diabetes एक बीमारी है जो हम लोग के बॉडी के ब्लड शुगर लेवल को क्या करता है, बढ़ा देता है। और हम लोग के बॉडी में एक इंसुलिन पाया जाता है जो हम लोग के ब्लड शुगर लेवल को क्या करता है, मैनेज करने में हेल्प करता है। तो अगर हम लोग के बॉडी में अगर पाए जाने वाला इंसुलिन अगर सही तरीके से काम नहीं कर पाता है या फिर हम लोग के बॉडी में इंसुलिन की कमी हो जाती है, जिसकी वजह से क्या होता है कि हम लोग का ब्लड शुगर लेवल बढ़ जाता है, जिसे हम लोग diabetes या मधुमेह कहते हैं। और ये हमारे बॉडी के कई हिस्सों में कई प्रकार के बॉडी प्रॉब्लम को भी जन्म दे सकता है, जैसे दिल की बीमारी, आंखों की बीमारी, उसके बाद आपका किडनी की बीमारी, उसके बाद आपका न्यूरोपैथी जैसी बीमारी हो सकती है। अब हम लोग जानेंगे कि diabetes की वजह से बाल क्यों झड़ते हैं। तो डॉक्टरों के मुताबिक जिन लोगों को diabetes होता है उन लोगों के बालों का ग्रोथ जो है वो धीमा हो जाता है। और diabetes से मुक्त लोगों की तुलना में जिन लोगों को diabetes की प्रॉब्लम होती है उनके बाल जो है रेस्टिंग फेज के बाद बहुत ही ज्यादा गिरने लगते हैं। और diabetes की वजह से बाल झड़ने के बहुत सारे कारण हैं। तो पहला कारण है ब्लड शुगर के कंट्रोल में गिरावट। तो diabetes के कारण ब्लड में शुगर का लेवल क्या होता है, बढ़ जाता है, जिसकी वजह से क्या होता है कि हम लोग को बॉडी में पाए जाने वाला ग्लूकोज के लेवल को भी ये कम कर देता है। और ग्लूकोज के लेवल को कम होने की वजह से क्या होता है कि हमारे बालों के न्यूट्रिशन यानी पोषण को भी ये प्रभावित कर सकता है, जिसकी वजह से क्या होता है कि हम लोग के बालों के झड़ने की प्रॉब्लम को भी ये जन्म दे सकता है। तो दूसरे नंबर में आपका हार्मोनल इम्बैलेंस। तो diabetes के कारण हम लोग के बॉडी में हार्मोनल इम्बैलेंस भी पैदा कर सकता है, जिसकी वजह से क्या हो सकता है कि हम लोग के बालों को पोषण देने वाले यानी न्यूट्रिशन देने वाले हार्मोन्स में भी ये इम्बैलेंस पैदा कर सकता है, जिसकी वजह से क्या हो सकता है कि हम लोग के बालों के झड़ने की भी प्रॉब्लम भी क्रिएट हो सकती है। तीसरा कारण है हम लोग के सर यानी स्काल्प में ब्लड सर्कुलेशन का सही से नहीं होना। तो diabetes के कारण हम लोग के सर के स्काल्प में भी क्या होता है, ब्लड सर्कुलेशन सही से नहीं होता, यानी ब्लड सर्कुलेशन में कमी हो जाती है, जिसकी वजह से क्या होता है कि हम लोग के बालों के पैथोलॉजिकल ट्रीटमेंट के लिए जो पोषण चाहिए यानी हम लोग के बालों को ग्रोथ के लिए जो पोषण यानी न्यूट्रिशन चाहिए, वो न्यूट्रिशन क्या होता है कि हम लोग के बालों तक सही से पहुंच नहीं पाता है, जिसकी वजह से क्या होता है कि बाल झड़ते हैं। तीसरा कारण है इम्यून सिस्टम में कमजोरी। तो जिन लोगों को diabetes की प्रॉब्लम होती है उनके इम्यून सिस्टम को भी ये क्या करता है, कमजोर कर देता है, जिसकी वजह से क्या होता है कि हम लोग के बालों को जितना पोषण मिलना चाहिए उतना पोषण मिलता नहीं है और हम लोग के बाल झड़ने लगते हैं। चौथा कारण है डिप्रेशन और तनाव। तो diabetes से पीड़ित लोगों में डिप्रेशन और तनाव का जो प्रॉब्लम होता है वो आम है।
और जिसके वजह से क्या हो सकता है कि हम लोग के बालों के झड़ने की खतरा को भी ये बढ़ा सकता है। अब हम लोग जानेंगे diabetes से बाल को झड़ने से बचने के उपाय। तो diabetes होने पर बाल को गिरने से बचाने के लिए हम लोगों को अपने लाइफ स्टाइल और आदतों में कुछ बदलाव लाकर हम लोग अपने बालों को रोक सकते हैं, जैसे अच्छा खान पान। तो जिन लोगों को diabetes की प्रॉब्लम होती है उन लोगों को अपने बालों को झड़ने से रोकने के लिए हेल्दी और बैलेंस्ड diet अपनाना चाहिए, जिसमें प्रोटीन, विटामिन, बायोटिन और मिनरल्स शामिल हो। उसके बाद आपका रेगुलर एक्सरसाइज। तो रेगुलर एक्सरसाइज से क्या होता है कि हम लोग का बॉडी का जो ब्लड सर्कुलेशन है वो बहुत अच्छे तरीके से काम करता है, जिससे हम लोग के स्काल्प का भी ब्लड सर्कुलेशन वो भी सही से काम करने लगता है, जिससे क्या होता है कि हम लोग के बालों के झड़ने के जो प्रॉब्लम होती है उसमें सुधार होता है। उसके बाद है सही देखभाल। तो जिन लोगों को diabetes की प्रॉब्लम होती है वे लोग अगर अपने बालों को झड़ने के प्रॉब्लम को अगर रोकना चाहते हैं तो अपने बालों पर जो है सही से देखभाल करना बहुत ही ज़रूरी है। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा कि आपको अपने बालों को सही से धोना पड़ेगा, उसके बाद अच्छे तरीके से तेल लगाकर उसको अपने स्काल्प को अच्छे से मालिश करना होगा। उसके बाद हेयर मास्क का भी यूज कर सकते हैं और मार्केट में बहुत तरह तरह के हेयर स्काल्प एक्सरसाइज इंस्ट्रूमेंट आता है तो उसको भी आप यूज कर सकते हो। उसके बाद आपका स्ट्रेस। तो स्ट्रेस को कम करने के तरीके को भी अपनाकर हम लोग अपने बालों के झड़ने के प्रॉब्लम को कम कर सकते हैं। तो स्ट्रेस को कम करने के लिए हम लोग योगा और मेडिटेशन भी कर सकते हैं। अब मैं आपको बताने वाला हूं कि diabetes पेशेंट अगर neo hair lotion को अगर यूज करता है तो उसके गंजे सर में बाल आएंगे या नहीं। तो diabetes पेशेंट अगर neo hair lotion को अपने गंजे सर में बाल लाने के लिए अगर यूज करता है तो उसको उतना अच्छा रिजल्ट नहीं मिलने वाला, क्योंकि जिनको diabetes की बीमारी होती है उनके बॉडी का फंक्शन जो है सही से काम नहीं करता है। कहने का मतलब यह है कि उनके बॉडी का ब्लड सर्कुलेशन सही से काम नहीं करता है, उसका इम्यून सिस्टम जो है सही से काम नहीं करता है। उसके बाद हम लोग को बालों को जो न्यूट्रिशन चाहिए यानी पोषण चाहिए वो भी सही से नहीं मिल पाता है। तो अगर diabetes पेशेंट अगर neo hair lotion को अगर यूज करता है तो उसको उतना अच्छा से बेनिफिट नहीं मिलने वाला है। और अगर आप लोग अपने गंजे सर पे neo hair lotion को लगाकर अगर गंजे सर में बाल लाना चाहते हो तो इससे रिलेटेड मैंने अपने चैनल में बहुत सारे वीडियो बनाए हुए हैं, तो आप स्क्रीन पर ये सारे थंबनेल देख सकते हो। तो ये सारे वीडियो जाकर आप देख सकते हो, जिससे आपको बहुत ही बेनिफिट होने वाला है। तो I hope guys आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर दो, और अगर आप मेरे चैनल में नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को दबा लो ताकि आप मेरे नए वीडियो की नोटिफिकेशन पा सको। तो फिर हाजिर होंगे नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।